हेलो दोस्तों, रेंट गर्लफ्रेंड के बिल्कुल एपिसोड पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं rent girlfriend episode number 7 के बारे में।
मिसुहारा के साथ अपना ट्रिप खत्म करके वो सभी अपने अपने घर पे आ जाते हैं।
इसके बाद हम लोग को सीधे अगस्त के 26 को ले जाया जाता है, जहां पर हम लोग को जानने को मिलता है उन लोगों का प्रोजेक्ट लगभग फिनिश हो चुका है और वो लोग 30 सितंबर तक मूवी को रिलीज करने का सोच रहे हैं। लेकिन तभी काजुया के घर की बेल बजती है और काजुया जैसे दरवाजा खोलता है वो देखता है कि रूका आई है और रूका बोलती है happy birthday to me. रूका बोलती है आज हमारे और तुम्हारे कपल बनने का पहला बर्थडे है, तो हम दोनों एक साथ मजे करने जाएंगे जैसे कि हम लोगों ने प्रॉमिस किया था। इसके बाद हम लोग को थोड़ा फ्लैशबैक देखने को मिलता है, जहां पर उस स्टेशन के इंसिडेंट के बाद रूका को मनाने के लिए काजुया ने प्रॉमिस किया था 26 अगस्त को रूका जो बोलेगी काजुया वो करेगा। काजुया पर बहुत ही ज्यादा नर्वस था, लेकिन इसके बाद ही रूका काजुया के अपार्टमेंट पे चली जाती है। काजुया बोलता है अरे ऐसे अचानक से अंदर मत चली जाओ। रूका बोलती है क्यों नहीं, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड जो हूँ। इसके बाद रूका बोलती है ठीक है अभी मैं रेडी हो रही हूँ मेरे स्विमिंग सूट पहनने के लिए। इसके बाद वो लोग पहुंच जाते हैं पब्लिक स्विमिंग पूल पे। काजुया पर आसपास लड़कियों को देखकर बहुत ही ज्यादा नर्वस फील करता है। यहाँ पर वो रूका के साथ अपने फर्स्ट किस का मोमेंट भी याद करता है और वो रूका के साथ साथ जश्न मनाने की भी इमेजिन करता है। लेकिन इसके बाद काजुया सोचता है उसने मूवी के दौरान हमें बहुत हेल्प किया है और मैं उसको हमेशा ना तो नहीं बोल सकता। इसके बाद रूका वहां पर आती है अपनी बिकिनी पहनकर और रूका को स्विम सूट में देखकर काजुया बहुत ही ज्यादा ब्लश करने लगता है। रूका बोलती है तो ये कैसा लग रहा है? काजुया बोलता है ये बढ़िया लग रहा है तुम्हारे ऊपर, बढ़िया बढ़िया। इसके बाद रूका बोलती है मुझे बहुत ही चिंता हो रहा था कि तुम्हें किस तरीके के स्विम सूट पसंद है, क्योंकि मैंने फर्स्ट टाइम बिकिनी खरीदा। रूका को देखकर यहाँ पर काजुया सोचता है रूका बहुत ही ग्लो कर रही है, उसकी यंग सुंदर स्किन सभी रूका की तरफ घूरे जा रहे हैं और वो मेरी गर्लफ्रेंड है, मेरी गर्लफ्रेंड। इसके बाद वो लोग स्विमिंग करने जाते हैं, लेकिन आसपास के लोग रूका को देखकर बहुत सारे कमेंट्स कर रहे थे। काजुया यहाँ पर रूका को एंजॉय करते हुए देखकर सोचता है आखिरकार रूका को मेरे बारे में क्या पसंद है। इसके बाद रूका काजुया को कुछ दिखाने के लिए बुलाती है। काजुया पर बहुत ही ज्यादा क्लोज आ जाता है रूका के, जिसको देखकर वो दोनों ही बहुत ही ज्यादा शर्मा जाते हैं और बहुत ही ब्लश करने लगते हैं। इसके बाद रूका बोलती है तो काजुया मैं जो विश के बारे में बात कर रहा था। काजुया विश के बारे में सोचकर सोचता है क्या यहाँ पर। इसके बाद रूका बोलती है तो काजुया मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे बॉडी को टच करो। इसको सुनकर काजुया बहुत ही ज्यादा शौक हो जाता है।
बात को सुनने के बाद काजुया वहां से भाग जाता है।
इसके बाद पर रूका अचानक से काजुया से पूछती है काजुया कुन तुम कौन से ज्यादा पसंद करते हो, यामानोटे लाइन या फिर चूहो लाइन? काजुया इस बात को सुनकर थोड़ा शौक हो जाता है, लेकिन इसके बाद काजुया बोलता है मेरे ख्याल से चूहो लाइन। इसके बाद रूका अचानक से थोड़ा चुप हो जाती है। काजुया सोचता है क्या मैंने कुछ गलत बोल दिया? इसके बाद रूका बोलती है एक दिन मैं ट्रेन पे चढ़ना चाहती थी तो मैं यामानोटे लाइन पे चढ़ गई चूहो लाइन से शिंजुकु स्टेशन से टोक्यो स्टेशन पे आने में 15 मिनट्स लगता है, लेकिन यामानोटे लाइन पे 35 मिनट्स लग जाते हैं। पहले तो ये मुझे पॉइंटलेस लगा था, लेकिन मैंने रास्ते पे जब निशी निपोरी स्टेशन पे चेरी ब्लॉसम्स को देखा तो वो नज़ारा देखने लायक था। मुझे हमेशा से निशी निपोरी स्टेशन पसंद था, तो इसलिए मैं हर स्प्रिंग के टाइम यामानोटे लाइन को पकड़ती हूँ। मैं जानती हूँ कि ये पॉइंटलेस है, लेकिन तुम्हारे लिए वेट करने के लिए ये एक अच्छा एक्सपीरियंस है और ये बिल्कुल मूवी के साथ भी सेम है। ये मूवी मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मुझे ये पसंद है। मुझे मिज़ुहारा के ग्रैंड मदर के लिए बुरा लगता है और मैं तुम्हारे साथ मिज़ुहारा को अकेले नहीं देखना चाहता। और मैंने मूवी के टाइम देखा है मिज़ुहारा बहुत ही हार्ड वर्क करती है और मिज़ुहारा के काम ने मुझे भी बहुत ही एक्साइटेड कर दिया, क्योंकि मैं रुका शाराशिना, मुझे बहुत ही मजा आया। रुका की इन सब बातों को सुनकर काजुया बहुत ही ज्यादा इम्प्रेस हो जाता है और काजुया रुका की तरफ देखते ही जाता है। इसके बाद रुका बोलती है, ठीक है अभी हम लोग को जाना चाहिए। काजुया सोचता है तो रुका को इस मूवी में काम करके मजा आया, वो सच में एक प्योर यंग वीमेन है। आखिरकार मेरा लाइफ ऐसा क्यों है? रुका के जैसे गर्लफ्रेंड पाकर मैं काफी ब्लेस्ड हूँ। इसके बाद रुका बोलती है, क्या हम लोग हाथ पकड़ सकते हैं? इसके बाद काजुया रुका के हाथ पकड़ लेता है, लेकिन काजुया बहुत ही ज्यादा शर्मा रहा था। काजुया मन ही मन सोचता है, उसको इस तरीके की क्यूट देखकर मैं अपने आप को रोक नहीं पा रहा हूँ और स्पेशली आज कुछ ज्यादा ही स्पेशल है उसके अंदर, मैं उसको जोर की एक झप्पी देना चाहता हूँ। काजुया और रुका जैसे जा रही थी तभी अचानक से रुका काजुया को रोक लेती है। काजुया पर फ्रीक आउट करने लगता है। काजुया इसके बाद बोलता है, अरे क्या हुआ रुका चान? इसके बाद रुका बोलती है, मुझे एक प्रेजेंट चाहिए। लेकिन काजुया बोलता है, मुझे माफ कर देना रुका, लेकिन मेरे पास प्रेजेंट नहीं है और मैं अभी ला भी नहीं सकता। रुका बोलती है, मुझे कोई चीज नहीं चाहिए, मुझे कुछ और चाहिए। काजुया सोचता है, क्या कुछ और? उसका मतलब क्या है? इसके बाद रुका बोलती है, अगर ये ठीक रहा तो आज से क्या मैं तुम्हें काजुया बोलकर बुला सकती हूँ? इसको सुनकर काजुया शॉक हो जाता है। काजुया बोलता है, लेकिन क्यों? रुका बोलती है, मेरे सभी फ्रेंड्स के बॉयफ्रेंड को सभी अपने नाम से ही बुलाते हैं। काजुया इसके बाद सोचता है, एक दूसरे के रियल नेम से बुलाने से तो हम लोगों को कपल जैसे लगेगा। लेकिन इसके बाद काजुया सोचता है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। इसके बाद काजुया बोलता है, ठीक है तुम मुझे बुला सकती हो। इसको सुनकर रुका बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो जाती है और काफी खुश भी हो जाती है। इसके बाद रुका बोलती है, काजुया। काजुया इसके बाद बोलता है, रात बहुत हो चुकी है, मैं तुम्हें घर छोड़कर आती हूँ। रुका यहाँ पर मनी मन सोचती है, ठीक है अभी मैं मिजुहारा से एक स्टेप आगे पहुंच चुका हूँ। इसके बाद हम लोगों को सुमी के पास ले जाया जाता है। सुमी यहाँ पर नोटिस करती है मिजुहारा कहीं पर जा रही है। इसके बाद हम लोगों को मिजुहारा के पास ले जाया जाता है। मिजुहारा एक गिफ्ट लेकर अपने ग्रैंड माँ के पास गई थी, क्योंकि आज उसके ग्रैंड माँ का हैप्पी बर्थडे था। मिजुहारा की ग्रैंड माँ बोलती है, ये सब का जरूरत नहीं था, तुम्हें तो रेस्ट करना चाहिए था, लास्ट वीकेंड में तुम्हें तो बहुत ही प्रॉब्लम थी, है ना? मिजुहारा बोलती है, हाँ वो तो पास्ट है, 3 दिन पहले।
मिजुहारा अपने ग्रैंडमा के लिए कपड़े लेकर आई थी, जिसको देखकर यहाँ पर मिजुहारा के ग्रैंडमा को मिजुहारा के मॉम के बारे में याद आ जाती है। वो बोलती है मिजुहारा की मॉम भी बिल्कुल इसी तरीके की थी, उसको भी क्लोथ्स के बहुत ही बढ़िया सेंस थे और वो काफी केयरिंग पर्सन भी थी। इसके बाद मिजुहारा हॉस्पिटल से चली जाती है, लेकिन जैसे ही वो बाहर निकलती है वो देखती है सुमी चान वहां पर है। यहाँ पर इसके बाद मिजुहारा को पता चलता है कि सुमी ने मूवी के दौरान फ्लायर्स को बांटने में काजुया का हेल्प किया था। इसके बाद सुमी मूवी के बारे में पूछती है। मिजुहारा बोलती है हम लोगों ने मूवी का काम पिछले दिन ही निपटा दिया और अभी एडिटिंग का प्रोसेस चल रहा है। इसके बाद मिजुहारा सुमी को शुक्रिया भी कहती है। इसके बाद सुमी बोलती है मैं जानती हूँ काजुया ने बहुत मेहनत किया है, काजुया तुम्हारे ग्रैंडमदर और तुमको हर कीमत पे हेल्प करना चाहता था, इसलिए उसने बहुत मेहनत की है, इसके लिए कांग्रेट्स मिजुहारा। इसके बाद मिजुहारा सुमी को लेकर अपने ग्रैंडमदर के पास जाती है। उसकी ग्रैंडमदर बोलती है अरे ये तो बहुत क्यूट है। मिजुहारा की ग्रैंडमदर बोलती है क्या ये तुम्हारे कॉलेज का फ्रेंड है? मिजुहारा बोलती है हाँ वो ऐसा कुछ ही ले लीजिए। इसके बाद सुमी वहां से चली जाती है, लेकिन मिजुहारा वहीं पर ही रुकती। इसके बाद मिजुहारा की ग्रैंडमदर बोलती है ये काफी फनी है, जब से तुम काजुया को डेट करने लगे हो तब से और काफी लोग तुम्हारे आसपास दिखने लगे। मिजुहारा बोलती है ये सच नहीं है, क्या आप मुझे फ्रेंडलिस्ट बोलना चाहते हैं? इसके बाद मिजुहारा अपनी ग्रैंडमदर को फिल्म के बारे में भी बोलती है। मिजुहारा की ग्रैंडमदर बोलती है ऑफ कोर्स मैं जाऊंगी, मैं श्योर हूँ काजुया ने उसका बेस्ट दिया होगा। मिजुहारा इसके बाद थोड़ा साइलेंट होकर बोलती है ऑफ कोर्स उसने अपना बेस्ट किया है, आखिरकार वो प्रोड्यूसर जो है। इसके बाद अचानक से मिजुहारा गुस्से में आकर काजुया के नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में बताने लगती है और ये सब बताते बताते मिजुहारा हंसने लगती है और मिजुहारा को ऐसे हंसते हुए देखकर उसकी ग्रैंडमा काफी ज्यादा रिलैक्स फील करती है। इसके बाद मिजुहारा की ग्रैंडमदर बोलती है चिजुरू क्या तुम जानती हो कि किसी के अंदर प्यार का बीज कब बोया जाता है? ये तब होता है जब तुम किसी पर्सन को प्यार करते हो, उसके बारे में ही तुम बात करना पसंद करते हो। मिजुहारा इसके बाद बोलती है ऐसी बात नहीं है ग्रैंडमा। इसके बाद हम लोग को काजुया के पास ले जाया जाता है। काजुया यहाँ पर मिजुहारा और मिजुहारा के ग्रैंडमदर के बारे में ही सोच रहा था। वो सोचता है मैं मिजुहारा के ग्रैंडमदर को बताना नहीं चाहता कि हम लोग अभी अपने अपने खुद के रास्ते में जाने वाले हैं। इसके बाद हम लोग को यायमोरी के पास ले जाया जाता है। यायमोरी यहाँ पर शॉपिंग करने निकली थी। शॉपिंग करने के बाद वो डायरेक्ट यहाँ पर काजुया के अपार्टमेंट पे जाती है। काजुया यहाँ पर दरवाजा खोलता है। इसके बाद यायमोरी बोलती है यूहू आज हम लोग मास्टर की वर्जिनिटी लूज होने की पार्टी करने वाले हैं। काजुया इसके बाद बोलता है हाँ क्या बोल रही हो ये सब? यायमोरी बोलती है अरे अरे शर्माने की कोई जरूरत नहीं है, एक आदमी के लिए ये एक सेकंड बर्थडे की तरह है। इसके बाद काजुया यायमोरी को सब कुछ बताती है कि ट्रिप पे क्या क्या हुआ। इसको सुनकर यायमोरी बिल्कुल शॉक हो जाती है। यायमोरी बोलती है क्या आपने कुछ भी नहीं किया? आप मजाक कर रहे हैं, है ना? काजुया बोलता है, हम लोग फिल्मिंग करने में बहुत ही बिजी थे, और हाँ तुमने ये सब क्या किया था, तुमको कुछ आइडिया भी है? मिज़ुहारा के साथ अकेला रहना मेरे लिए कितना मुश्किल हो गया था। लेकिन इसके बाद यायमोरी बोलती है, लेकिन कुछ तो प्रोग्रेस हुआ होगा ना। इसके बाद काजुया को मिज़ुहारा और काजुया के बस वाले मूवमेंट के बारे में याद आता है, जहां पर मिज़ुहारा काजुया के कंधे पे सो गई थी और काजुया के फेस को देखकर मिज़ुहारा समझ जाती है कुछ ना कुछ यहाँ पर हुआ होगा। काजुया और यायमोरी की इन सब बातों को सुनकर मिज़ुहारा भी अपने कमरे से बाहर निकल के आती है और मिज़ुहारा को देखकर वो दोनों ही शॉक हो जाते हैं। मिज़ुहारा बोलती है, तुम लोग बातों से ज्यादा चिल्ला रहे हो ऐसा लग रहा है, तुम लोग जानते हो ना यहाँ पर लोग रहते हैं। ओ यायमोरी, लगता है तुम अपने फ्लू से रिकवर हो गई। यायमोरी हंसते हंसते बोलती है, हाँ हाँ बिल्कुल। इसके बाद मिज़ुहारा ये भी बताती है कि वो सितंबर 13 को अपनी ग्रैंडमा को मूवी दिखाने के लिए ले जाने वाली है। काजुया मिज़ुहारा को इतना कैजुअली बातें करते हुए सोचता है, इस तरीके से कैजुअल कॉन्वर्सेशन करते हुए मुझे लग रहा है कि हम लोग सच में दोस्त हैं और मेरे ख्याल से ये कोई बुरी बात तो नहीं है। मिज़ुहारा, काजुया और यायमोरी जब बातें कर रहे होते हैं तभी वहाँ पर रूका भी आती है और रूका काफी ज्यादा गुस्से में दिख रही थी। रूका को यहाँ पर देखकर वो सभी चौंक जाते हैं। काजुया बोलता है, अरे तुम यहाँ पर क्या कर रही हो रूका? रूका बोलती है, मैं तो यहाँ से सिर्फ गुजर रही थी और मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ, ये बिल्कुल नॉर्मल बात है। यायमोरी यहाँ पर बोलती है, हम लोग तो ऐसे ही बात कर रहे थे, ये तो सिर्फ एक कोइंसिडेंस है। रूका इसके बाद बोलती है, तुम लोगों को जो करना है वो कर लो, मुझे कोई भी परवाह नहीं है। मिज़ुहारा सिर्फ एक रेंटल गर्लफ्रेंड है और यायमोरी काजुया का नेबर है और मुझे यकीन है अपने आसपास इतने सुंदर लड़कियों को देखकर काजुया बहुत ही ज्यादा खुश होगा। सही कहा ना मैंने काजुया? रूका काजुया को काजुया कह के बुला रही है, ये देखकर वो दोनों ही बहुत ही ज्यादा सरप्राइज हो जाते हैं। रूका इसके बाद बोलती है, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड हूँ काजुया, और तुम अगर ये सब एंजॉय कर रहे हो तो मैं भी बहुत खुश हूँ। इसके बाद रूका काजुया के हाथ पकड़ के बोलती है, हम लोग को ऐसे बाहर बात नहीं करना चाहिए, चलो हम लोग अंदर चलते हैं। यायमोरी ये सब देखकर बहुत ही ज्यादा शौक हो जाती है। इसके बाद यायमोरी बोलती है, मिज़ुहारा जल्द से जल्दी अपनी कपड़े उतारो। मिज़ुहारा बोलती है, मैं ये सब क्यों करूँ, और वैसे भी ये बिल्कुल नॉर्मल है, रूका उसकी गर्लफ्रेंड है। इसके बाद मिज़ुहारा अपने कमरे पे चली जाती है और यायमोरी अपने कमरे पे, लेकिन मिज़ुहारा तभी भी उसी बारे में ही सोच रही थी। मिज़ुहारा सोचती है, आखिरकार सबको क्या हो गया है, ये तो बिल्कुल नॉर्मल है, टोटली नॉर्मल। इसके बाद मिज़ुहारा काजुया के नाम बोलने की कोशिश करती है और जैसे ही वो काजुया बोलती है वो बहुत ही ज्यादा ब्लश करने लगती है। इसके बाद मिज़ुहारा बोलती है, अरे ये क्या था, आखिर मैं इतनी स्टूपिड की तरह क्यों बिहेव कर रही हूँ। इसके बाद हम लोग एक बार फिर से काजुया और रूका के कमरे पे ले जाया जाता है, जहाँ पर रूका मिज़ुहारा को चिढ़ाने के लिए काजुया के अपार्टमेंट का दरवाजा खोलकर चिल्लाकर बोलती है, काजुया तुम क्या कर रहे हो। और that's it for the episode number 7। तो एपिसोड नंबर 7 तुम लोगों को कैसा लगा जरूर से मेरे को कमेंट करके बताओ, एंड वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। तो वैसे मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।